दोस्तो स्वागत है आप सबका फिर से डिप्लोमा होल्डर्स पर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं National Institute of Design की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वेकिंसी आई हुई है यहाँ पर सिविल, अलेक्रिकल और कंप्यूटर साइन्स इंजिनियर से लिजबल रहेंगे सेलरी यहाँ पर आपको काफी अच्छी मिलने वाली है आपकी परमान जोब रहने वाली है और क्या बताया गया है इनके ओफिसल नोटिस में उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फोर्म में आपको जॉब सब्डेट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चैनल और वाट्सब ग्रूप को भी जॉइन कर लीजिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हम हैं के ओफिसल नोटिस पर नोटिस आपका नैशनल इंस्टिटूट ओफ डिजाइन की तरफ से एक दिसंबर को निकाला गया है यहाँ पर आप लोग नोटिफिकेशन नमबर देख सकते हैं यह संस्था आपकी Ministry of Commerce and Industry में आती है और Government of India का Enterprises है फिल हाल यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्ट ओपर वेकेंसी है जहाँ पर डिप्लोमा और B.B.Tech वाले अपलाई कर पाएंगे पहली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है Senior Engineer के लिए यह वेकेंसी आपकी Building and Maintenance के लिए रहने वाली है Qualification में आपको बताया है अगर आपने B.B.Tech किया है Civil Engineering में और इसके साथ ही Minimum आपके पास 5 Year का Work Experience से किसी भी Government, Semi-Government या फिर PSU या फिर किसी भी Reputed Private Company का आप यहाँ पर अपलाई कर पाएंगे बात करें आपके Pay Level के बारे में तो Salary यहाँ पर आपको Age पर 7 CPC के नुसार Level 10 की मिलने वाली है अगली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है Assistant Engineer IT के लिए Qualification में आपको बताया है अगर आपने B.B.Tech किया है Computer Engineering में और इसके साथ ही Minimum आपके पास 2 साल का Work Experience आप यहाँ पर अपलाई कर पाएंगे Salary यहाँ पर आपको Age पर 7 CPC के नुसार Level 6 की मिल जाएगी और Last Vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है Supervisor Electrical के लिए यहाँ पर आपकी एक Post पर Vacancy है Qualification में आपको बताया है अगर आपने Diploma किया है Electrical Engineering में इसके साथ ही Minimum आपके पास 2 साल का Work Experience से आप यहाँ पर अपलाई कर पाएंगे Salary यहाँ पर आपको Age पर 7th CPC के नुसार Level 5 की मिल जाएगी तो जो लोग भी इनके Elisability Criteria को पुरा करते हैं आप इसके लिए Interested होते हैं, Elisable होते हैं आप यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं Apply Process यहाँ पर आपका Online रहने वाला है Form Online होने यहाँ पर आपके सुरू हो चुके हैं Last Date यहाँ पर आपकी 31 December रहने वाली है तो जो लोग भी इनके Elisability Criteria को पूरा करते हैं आप इसके लिए Interested होते हैं, Elisable होते हैं आप यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए Thank You, सुक्रिया